Enjoy being uncomfortable. जी हाँ, मैं आपको कह रहा हूँ कि तकलीफ के मजे लो। इसका क्या मतलब है? एक बहुत बड़ी चीज है लाइफ में आगे बढ़ने के लिए, एक फीलिंग जिससे आपको बहुत कंफर्टेबल होना पड़ेगा लाइफ में या मजे लेने पड़ेंगे, वो है तकलीफ की, कष्ट की, दर्द की, दुख की, दिक्कत की, एनीथिंग अनकंफर्टेबल, जिसे हम अनकंफर्टेबल बोलते हैं ना। एक्चुअली हम लोग क्या करते हैं लाइफ में, हम अपने आप को अनकंफर्टेबल नहीं होना देना चाहते। गर्मी लग रही है पंखा चलाओ, भूख लग रही है खाना खाओ, you know, तकलीफ हो रही है, थक गया हूँ चल चल के बैठ जाओ। ये ह्यूमन नेचर है टू कंजर्व एनर्जी, क्योंकि जंगलों में पहले हम रहते थे तो वहाँ पे एवोल्यूशनरी पॉइंट ऑफ व्यू से करेक्ट है कि अगर आप जंगल में ज़्यादा आवारागर्दी करोगे तो शेर आपको आके खा जाएगा, इसलिए भैया अंदर ही बैठो, मिनिमम बाहर जाओ, मिनिमम हिलो, और जब खाना मिले तो पाड़ लो, खा लो पागलों की तरह, बाकी टाइम लेटे रहो, फटाफट जाओ, जल्दी खाना खाओ, ज़्यादा से ज़्यादा खाना खाओ। ये एक्चुअली हमारे अंदर का हार्ड वायरिंग है, it's like the hardware, जिसे फर्मवेयर कहते हैं, हमारे ब्रेन का फर्मवेयर है जो अभी तक पूरा गया नहीं है। हाँ, हमने एक और ब्रेन आगे लगा लिया, लेकिन जो पीछे वाला ब्रेन है वही जानवर वाला ब्रेन, उसे लिजर्ड ब्रेन, मंकी ब्रेन जो भी कहो, वो यही करता है। ज़्यादा तकलीफ नहीं होनी चाहिए, खाना खाओ, पेट भरो, आके लेट जाओ, you know. But आगे वाला ब्रेन आपको हेल्प करता है। अब that is why human beings are different, ताकि तभी हम इंसान अलग हैं कि, अम, जो आपका प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स है, जो उसका टेक्निकल नेम है, वो आपको बोलता है कि नहीं नहीं यार, ऐसा नहीं है, कोई नहीं मारेगा मुझे, अब मैं बाहर जाऊंगा, वो दुनिया नहीं रही कि शेर घूम रहे हैं जो हमें मार देंगे, अब मैं जाके काम कर सकता हूँ, तो हम काम करके आते हैं। पर हम अनकंफर्टेबल लाइफ में होना नहीं चाहते और हम आराम ढूंढते हैं बहुत ज़्यादा। सबके सब लोग हम चाहते हैं आराम मिल जाए। हम इनफैक्ट हम सक्सेस को आराम मानते हैं। हम सोचते हैं कि एक दिन लाइफ में इतने सक्सेसफुल हो जाएंगे कि काम नहीं करना पड़ेगा, एक दिन लाइफ में इतने आगे बढ़ जाए हम कि बस बिस्तरों पे लेटे रहे, रेशम की चादरों पे लेटे और अंगूर खाएं, जो एक्चुअली क्वाइट बोरिंग है। एंड रेशम is not as comfortable as it looks by the way, you know, it's very sticky. Anyway, तो एक फिलॉसफी है to get uncomfortable, get uncomfortable. एक ये, ये जॉर्डन पीटरसन ने कहा है अपनी बुक में। जॉर्डन पीटरसन एक author हैं, एक साइकोलॉजिस्ट हैं और, um, he is a speaker, very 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 popular, very big name. You know, he has, um, मैनी टाइम सेड कि लोगों को अनकंफर्टेबल होना चाहिए। एक यूट्यूब पे चैनल भी है जिनका टैगलाइन है seek discomfort. वो तो खैर वीडियो ही ऐसे बनाते हैं कि भाई <laughs> कैसे उन्होंने मैक्सिमम तकलीफ सही, you know like एक एयरपोर्ट पे पाँच दिन रहे, तीन दिन खाना नहीं खाया। That's a extreme. वो ऑफ कोर्स यूट्यूब कंटेंट बना रहे हैं, their aim is also entertainment but also to show कि इंसान कितना discomfort बर्दाश्त कर सकता है, और इनफैक्ट इंसान बहुत ज़्यादा discomfort बर्दाश्त कर सकता है। लेकिन हम करते नहीं हैं क्योंकि आजकल करना नहीं होता। मॉडर्न सोसाइटी ऐसी हो गई है कि यार ठीक है नहीं करना। लेकिन यार अगर तुझे लाइफ में आगे बढ़ना है तो तेरे को ना takleef se dosti करनी पड़ेगी। रोज आपको थोड़ी तकलीफ होनी चाहिए लाइफ में, रोज आपको थोड़ी तकलीफ होनी चाहिए। तकलीफ का मतलब ये नहीं है कि मेडिकल दर्द हो रहा है और ऐसे खून बह रहा है और बोला तकलीफ हो रही है। आप जब भी किसी चीज की तरफ काम करते हो, सबसे बेस्ट एग्जांपल तो जैसे फिजिकल एक्सरसाइज का है, क्योंकि वो बड़ी इजीली समझ आता है, क्योंकि उसमें एकदम फिजिकल तकलीफ होती है, राइट? आप जिम जा रहे हो, वेट उठा रहे हो, तकलीफ होती है। लेकिन जब तक वो तकलीफ नहीं सहोगे आपकी बॉडी इंप्रूव नहीं होगी। जब तक आप भागोगे नहीं, कार्डियो नहीं करोगे, आप आपको वो उसके बेनिफिट्स नहीं मिलेंगे। आपको तकलीफ सहनी पड़ेगी, लेट के सो के वो नहीं आएगा। जब तक आप पढ़ोगे नहीं, जैसे पढ़ने में मेहनत लगती है, इनफैक्ट जब आप पढ़ते हो आपका बहुत अटेंशन फोकस लगता है, आपका बहुत दिमाग लगता है। It's it's difficult you know. पर जब तक आप वो करोगे नहीं तो आपके मार्क्स अच्छे नहीं आएंगे और उसका उसका फायदा आपको लाइफ में नहीं होगा। तो ये तकलीफ जरूरी है यार। और तकलीफ जब आप सहने लग जाते हो तो बॉडी को समझ में आ जाती है कि यार ये बंदा तकलीफ ले रहा है, मैं मतलब तो एक्चुअली आपका ब्रेन तकलीफ सहने में बेटर हो जाता है। Actually like the neurological processes कि it will release, like आप एक्सरसाइज करते हो उसके बाद डोपामाइन रिलीज होता है, you know, उसके बाद एंडोर्फिन्स रिलीज होते हैं which are like pain killers of the body, जो आपको मतलब you you know that's why people who come out of the gym feel so good, वाह मजा आ गया यार, what a workout. पहले जाने का मन नहीं था, कौन जाए, और वर्कआउट के बाद आज तक एक बंदा बोला हाय मैं क्यों गया, एक भी मिला नहीं, because उसके बाद आपका ब्रेन चेंज हो जाता है। So the body also copes, but the problem is most people don't want discomfort. लोगों को तकलीफ ही नहीं चाहिए, बैठे बैठे। तो यार जब तक तुम तकलीफ नहीं सहोगे तो लाइफ में आगे कैसे बढ़ोगे, राइट? भूख है जैसे भूख, ऑफकोर्स हमें खाना खाना चाहिए, ऑब्वियसली सबको खाना चाहिए, that's the fuel. लेकिन ये जो इंसान तीन टाइम खाना खाता है ना, जो हम कहते हैं चलो ब्रेकफास्ट का टाइम हो गया है, लंच का टाइम हो गया है, स्नैक्स का टाइम हो गया है, चाय का टाइम हो गया है, डिनर का टाइम हो गया है, It's it's a very modern thing. मतलब ह्यूमन बींग्स अगर एक लाख साल, दस लाख साल से ह्यूमन बींग्स हैं, तो ये जो थ्री मील्स अ डे वाला कॉन्सेप्ट है, तो बड़ा may be thousand years old भी नहीं होगा। बिकॉज़ मॉडर्न सोसाइटी थी ही नहीं कि ऐसे लंच बन सके, डिनर बन सके। जंगलों में तो हम ऐसे घूमते थे, हाँ आज खाना मिला, हाँ यार तुझे कुछ मिला भैया? नहीं यार कुछ नहीं मिला आज। क्या था? एक खट्टा सा सेब था, चल वही खा लिया, कोई बात नहीं कल जाते हैं। अरे यार कल पेले का केले का पेड़ मिल गया, हमने बीस केले खा लिए। खा लिए, हाँ अच्छा गया। परसों परसों कुछ नहीं मिला। ये हम ऐसे रहते थे। अब हमने सिस्टम बना दिया breakfast, let's eat breakfast, toast, jam, butter, omelette, सब सब चल रहा है, पराठे, गठिया जलेबी, डोसा, इडली, फिर लंच होता है, फिर डिनर होता है। तो अब हमें है नहीं, ये तो खाने का टाइम हो गया भाई। एक्चुअली में अब हम लोगों को भूख इतनी लगती नहीं है। भूख क्या होती है वो तभी पता लगता है जब आप काफी देर तक खाना ना खाओ। तो एक थ्योरी ये है क्योंकि इंसान को भूख में, भूख की आदत थी, इंसान का एक था कि कभी-कभी पेट भरा होता था, कभी-कभी भूख लगी होती थी। हमें थोड़ी भूख लगने देनी चाहिए, थोड़ी। अगर खाने से पहले आपको अच्छे से भूख नहीं लगी है, that's not good. In fact वो जब भूख लगती है तो आपकी बॉडी में कुछ प्रोसेसेस होते हैं, कुछ चीजें रिलीज होती हैं, कुछ चीजें you know detoxification होती है। ऑटोफैजी नाम की एक चीज है, विच मींस कि आपकी बॉडी जो है, क्योंकि खाना नहीं है, जो भी गंद भला पड़ा है वो सारा उसको खा जाता है। सो भूख लगनी चाहिए, आदत डाल लो, इट्स ओके, कुछ नहीं होगा, थोड़ी तकलीफ होगी ऑफ कोर्स, you know Kurkure खाओगे तो नहीं होगी, but Kurkure bad, hunger good. इस तरीके से पढ़ो यार बैठ के, सारा टाइम एंटरटेनमेंट देखते रहना, बिंज वॉच करना seasons is very bad. Why? Because it's comfortable, it's uncomfortable to sit and study. Boredom बहुत अनकंफर्टेबल लगता है लोगों को, बोर नहीं होना। और कोई भी चीज में लंबी मेहनत में बोर्डम तो है, जिम में कई बार बोरिंग लगता है, पढ़ाई भी कई बार बोरिंग लगती है, कुछ भी करना बोरिंग लगता है यार। काम काम बोरिंग हो जाता है कई बार, बढ़िया से बढ़िया काम बोरिंग हो जाता है। I mean, I'm, I'm a writer and sometimes it's just a pain to write. But I have to be okay with this discomfort. ये मत सोचो कि यार हाय मुझे ये करना पड़ रहा है। अब बोलो हाय मुझे ये करने को मिल रहा है। ये मत सोचो जिम जाना पड़ रहा है यार, वाह यार हाथ पांव सलामत है, आज हम जिम जा सकते हैं, थैंक यू गॉड. वाह यार ये किताबें मेरे पास हैं, मैं पढ़ सकता हूँ, I can learn these things, मेरे दिमाग में कैपेबिलिटी है, वाह यार। It's just mindset, right, mental. आप उसे बोले नहीं यार ये तो बड़ी तकलीफ वाली चीज है, तकलीफ तकलीफ तकलीफ, it's not good. Don't do like this avoiding takleef at all costs, you know, it's, it's, it's not going to help you, you know. तो बस Hard work, it's gonna be uncomfortable, right? But that doesn't mean you stop doing hard work, right? Dumbbell उठाना हो, पढ़ाई करनी हो, just say I will suffer every day. Good suffering identify करो। Some suffering is good ना। I'll be a little hungry, so I don't overeat. I'm trying that, really. I'm not saying you starve. Starvation और hunger का फर्क है। Hunger के बाद खाना ज़्यादा अच्छा लगता है, पता? Have you ever tried? खाना ज़्यादा टेस्टी हो जाता है। Then why not have some hunger every day? It will keep you fit, right? Unless of course you have some medical issue कि हाँ blood sugar ये वो, that of course you consult your doctor if you have that issue, but most of you don't. So for them, you know, breakup हो गया, किसी ने जवाब नहीं दिया, रिजेक्शन फेस कर ली, अगर उस लड़की ने मुझे रिजेक्ट कर दिया तो मैं उसके पास ही नहीं जाऊंगा। ऐसे ऐसे कैसे होगा यार? रिलेशनशिप्स में भी you have to be okay with discomfort. You can get rejected, you can be told हाँ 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 तू क्या सोच रहा था मैं तेरे साथ डेट करूंगी, हो सकता है तो तो क्या सह लो थोड़ा इमोशन, इतनी ईगो क्या रखनी लाइफ में। So you want to get ahead in life. जो लोग आगे बढ़ते हैं लाइफ में उनमें एक कैपेबिलिटी होती है कि वो takleef se dosti कर लेते हैं। दोस्तों तुम भी ना takleef se dosti karlo, अच्छी takleef से, वो takleef जो आपको आगे चल के फायदा पहुंचाएगी। इतना अपने ब्रेन में नॉलेज होती है कि हाँ यार ये takleef अच्छी है, उस takleef se dosti कर दो। चार पांच अच्छी तकलीफों से दोस्ती कर लो, रोज उस takleef से मिलो और लाइफ में तुम कहाँ के कहाँ पहुंच जाओगे। वीडियो पे कमेंट करो, शेयर करो, लाइक करो। ज़्यादा takleef तो नहीं दे रहा अगर ये कहने को कह रहा हूँ, शादी करने को नहीं कह रहा, सब्सक्राइब करने को कह रहा हूँ, बस उतना कर दो। Thank you so much, take care.